दोस्तो शाउमी लेकर आई है एक शानदार इलेक्ट्रिक सैकल जिसको फोल्ड करके आप कहीं पर भी लेकर जा सकते हैं तो दोस्तो इस electric cycle की और भी खास बाते जानने के लिए बने रही है end तक क्योंकि यहाँ पर होगी सिर्फ और सिर्फ मुद्दे की बात दोस्तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि electric vehicles एक नई train की तरह उभर रहा है लोगों की electric गाड़ियों की चाहत दिन बदिन बढ़ती जा रही है दिकट स्मार्टफोन निर्माता कंपनी Xiaomi भी अब electric vehicles बना रही है सस्ते स्मार्टफोन से एशिया के बाजारों में च्छा जाने वाली यह कंपनी अब electric वहन बना रही है electric scooter के बाद Xiaomi अब electric cycle लेकर आई है दोस्तो Xiaomi company अब अपने Yopin brand के तहट एक नई electric cycle Hemo Z16 को लेकर आई है पहली नजर में Z16 हाल ही में Xiaomi के platform पर launch की गई अन्ने e-bike की तरह ही दिखती है लेकिन जब हम इसे करीब से देखते हैं तो इसकी कई दिल्चस्प खासियतों का पता चलता है तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं इसकी खास frame की Xiaomi Yopin Hemo Z16 को बनाने में aluminum alloy का इस्तमाल किया गया है और इस cycle के rear में वास्तविक swing arm suspension दिया गया है यह feature आम तोर पर full suspension mountain bike, moped और motorcycle में मिलता है electric cycle को खास बनाता है इसका foldable होना यानि इसे आसानी से मोड कर समिटा जा सकता है cycle को तीन अलग जगों से fold किया जा सकता है handlebar, beach का frame और pedal इसमें magnetic clasp लगाए गए है जो cycle को fold किये जाने पर पूरी तरह से चिपकाई रखते है जिससे इसे कहीं भी बहुत आसानी से ले जाये जा सकता है दोस्तो अगर मैं बात करूँ इसके riding mode और speed की तो यह cycle आपको मिल जाएगी तीन modes के अंदर पहला mode है pure electric power दूसरा है power assisted और तीसरा है main power pure electric mode के अंदर यह 55 km तक चल सकती है और power mode में यह 80 km तक की दूरी कर सकती है दोस्तो इस electric cycle में आपको मिल जाता है HD LCD instrument cluster यह LCD IP into 7 level का है जो पूरी तरह से waterproof है दोस्तो LCD display की मदद से आप electric cycle के data की monitoring आप आसानी से कर सकते है इसकी screen में आप speed, power, riding और mileage जैसी जानकारी देख सकते है इसके अलावा अगर cycle में किसी भी तरह की कोई खामी है तो वो भी आप इसके अंदर देख सकते है cycle में dual disc brake और high wear resistant tire दिये गए हैं जिससे यह आसानी से slip नहीं करता और हाँ दोस्तों आप मेंसे कई लोग जरूर सोच रहे होंगे कि अगर battery चोरी हो गई तो क्या होगा तो दोस्तों मैं आपको बता दू इस cycle के main beam के अंदर battery चुपी हुई होती है जो दिखाई नहीं देती इसे आसानी से charge किया जा सकता है इसके साथ ही इसमें anti-theft lock लगा हुआ है जिससे battery की चोरी नहीं की जा सकती दोस्तों आप मेंसे काफी लोग इसको खरीदना जरूर पसंद करेंगे तो मैं आपको इसकी कीमत के बारे में बता देता हूँ इस cycle की कीमत है लगभग 350 डॉलर जो कि Indian rupees में बनती है तकरीबन 27,000 रुपे तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही इस YouTube चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूले Thank you so much for watching